Gujarat Titans versus Lucknow Super Giants के बीच खेला गया IPL 2023 का अब तक का सबसे रोमांचक मुकाबला, क्योंकि आप रनों की बरसात तो देखते हैं, लेकिन जब बात गेंदबाजी की हो तो आला दर्जे की गेंदबाजी गुजरात टाइटंस के गेंदबाजों ने करी। क्या आप मानते हैं कि इस सीजन भी गुजरात टाइटंस की टीम ट्रॉफी जीतती नजर आएगी? तो अपनी राय कमेंट सेक्शन में जोड़ दीजिएगा। जिस अंदाज में गुजरात टाइटंस की टीम ने सिर्फ 136 रन डिफेंड किया, बनाए 135 थे, लखनऊ को 136 बनाने थे, वो भी नहीं बनाने दिया। तो इस सीजन का सबसे लोवेस्ट स्कोर चेज होता यहाँ पर डिफेंड होता नजर आया और ये काबिल तारीफ कहीं ना कहीं गेंदबाजी रही, जिस अंदाज में गेंदबाजी करी। और ये सबसे ज़्यादा निराशाजनक प्रदर्शन है कि KL Rahul, जी हाँ KL Rahul ने अर्धशतक मारा और इसके बावजूद मैदान पर खड़े थे, लेकिन जिस अंदाज में उन्होंने बल्लेबाजी करी बहुत ज़्यादा निराशाजनक प्रदर्शन था। आपको बता दें जिस तरीके से आखिरी हमने देखा था कहीं ना कहीं इस सीजन एक मैच था जहां पर गुजरात टाइटंस गेंदबाज यश दयाल को 5 छक्के पड़े थे, सबसे ज़्यादा रन खाकर वो मुकाबला केकेआर जीत गई थी। तो यहां पर जिस अंदाज में सबसे लोवेस्ट टोटल डिफेंड करके गुजरात टाइटंस जीती तो वो अपनी कहानी अलग ही लिखती नजर आ रही है। इस मुकाबले में यश दयाल नहीं थे लेकिन मोहित शर्मा थे और मुकाबले के हीरो बनते नजर आए। मोहित शर्मा का आखिरी ओवर बहुत ही काबिल तारीफ था। मोहित शर्मा ने जिस अंदाज में गेंदबाजी करी, आखिरी ओवर में 4 विकेट गिरते नजर आए, 4 विकेट, 2 विकेट टीम के यानी रनआउट और 2 विकेट कैच आउट। कोशिश पूरी करी गुजरात टाइटंस के खिलाफ लखनऊ गेंद बल्लेबाजों ने, लेकिन वो कोशिश कामयाब होती नजर नहीं आई। तो चलिए पूरे मैच की जानकारी देते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्द से जल्द चैनल सब्सक्राइब कर दे ताकि आप ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट पा सके। तो GT vs LSG के बीच ये मुकाबला खेला गया भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी इकाना क्रिकेट स्टेडियम लखनऊ के मैदान पर, जहां टॉस जीतकर खुद गुजरात ने पहले बल्लेबाजी चुनी थी। बनाया सिर्फ 135 था, लेकिन पहले खुद बल्लेबाजी चुनी थी। लखनऊ सुपर जायंट्स की playing 11 KL Rahul, Kyle Mayers, Deepak Hooda, Marcus Stoinis, Krunal Pandya, Nicholas Pooran, Ayush Badoni, Naveen ul Haq, Amit Mishra, Avesh Khan और रवि बिश्नोई हमें देखने को मिले। गुजरात टाइटंस की प्लेइंग 11 में Wriddhiman Saha, Shubman Gill, Hardik Pandya, Vijay Shankar, Abhinav Manohar, David Miller, Rahul Tewatia, Rashid Khan, Mohammed Shami, Noor Ahmad और मोहित शर्मा हमें देखने को मिले। तो जिस अंदाज में गुजरात टाइटंस ने पहले बल्लेबाजी करी, बहुत ही निराशाजनक प्रदर्शन था, क्योंकि इस सीजन बात करें तो लगातार गुजरात टाइटंस को देखने को मिल रहा है कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत अप, अप एंड डाउन आया रहा है इनकी बल्लेबाजी गेंदबाजी में। जो उम्मीद कर रहे हैं कि हाँ अच्छे रन बनेंगे, वो अच्छे रन भी नहीं बनाते नजर आ रहे। तो गुजरात टाइटंस की कुछ शुरुआत बेकार रही, जिसके चलते यहाँ पर एक निराशाजनक प्रदर्शन रहा। 135 रन 6 विकेट के नुकसान पर बनाए। वृद्धिमान शाह, शुभमन गिल ने ओपनिंग करी थी, लेकिन दूसरे ओवर की दूसरी गेंद पर यहाँ पर आउट हो गए थे। जिस तरीके से शुभमन गिल 4 रन पर टीम का पहले विकेट आ गए, शुभमन गिल खाता नहीं खोल पाए थे। रवि बिश्नोई ने उनका कैच पकड़ा था, कृणाल पंड्या गेंदबाज थे। तो वहीं हार्दिक पंड्या ने वृद्धिमान शाह के साथ मिलकर 68 रन की पार्टनरशिप करी थी।
जो कि करीब करीब 10 ओवर के अंदर थी, लेकिन जिस अंदाज में बल्लेबाजी वृद्धिमान शाह ने करी, शुरुआत अच्छी दिला दी थी। सैंतीस गेंद में सैंतालीस रन, छह चौके की बदौलत मारा था एक सौ के स्ट्राइक रेट से। Krunal Pandya ने उनका विकेट लिया था, Deepak Hooda ने कैच पकड़ा था। तो इस अंदाज में कहीं ना कहीं शाह का विकेट गिरता नजर आया और बहुत शानदार गेंदबाजी शुरुआत में Krunal Pandya ने दोनों ही बल्लेबाजों को चलता किया। फिर इसके बाद हार्दिक पांड्या जो नंबर तीन पर आए थे, अभिनव मनोहर के साथ मिलकर पार्टनरशिप बिल्ड ही करते उससे पहले अभिनव मनोहर आउट हुए पांच गेंद में तीन रन बनाकर। अमित मिश्रा ने उनका विकेट लिया था, कैच पकड़ी थी नवीन उल हक ने। इसके बाद बात करें विजय शंकर की, तो विजय शंकर ने इस सीजन सिर्फ एक ही मैच में अच्छे रन बनाए, इसके बाद ज़्यादा कुछ खास इनके बल्ले से रन आए नहीं। बारह गेंदों में दस रन की पारी विजय शंकर ने एक चौके की बदौलत खेली। तो वहीं डेविड मिलर ने इनका विकेट लिया था। डेविड मिलर अगले बल्लेबाज के तौर पर नवीन उल हक ने इनका विकेट लिया था, विकेट आउट किया था सीधा। फिर उसके बाद मार्कस स्टोइनिस ने मिलर को चलता किया, बारह गेंद में सिर्फ छह रन बनाए थे। मार्कस स्टोइनिस ने आखिरी का ओवर डाला था, Deepak Hooda ने कैच पकड़ा था, वो आखिरी के ओवर में बहुत कम रन आए थे। राहुल तेवतिया दो गेंद में दो रन बनाकर नाबाद थे। Krunal Pandya ने दो विकेट चटकाए, स्टोइनिस ने दो विकेट चटकाए, एक एक विकेट नवीन उल हक और अमित मिश्रा के खाते में आई। लेकिन जिस अंदाज में बल्लेबाजी हार्दिक पांड्या ने करी काबिल तारीफ था। पचास गेंद में छियासठ रन की पारी उन्होंने खेली, दो चौके चार छक्कों की बदौलत। मार्कस स्टोइनिस ने उनका विकेट लिया, कैच पकड़ी थी राहुल ने। लेकिन हार्दिक पांड्या ने अच्छा काम किया, पचास गेंद में छियासठ रन बनाए। अब बारी थी लखनऊ सुपर जायंट्स के चेस करने की। लखनऊ सुपर जायंट्स चेस करने उतरी। उस बीच आपको बता दें किस अंदाज में slowest IPL innings by strike rates minimum 60 balls faced, यानी कि 60 गेंद खेलने के बाद अगर सबसे कम किसी का स्ट्राइक रेट था तो वो थे जेपी दुमनी, जिन्होंने तिरसठ गेंद खेली थी, उनसठ रन बनाए थे पंजाब किंग्स के खिलाफ मुंबई की तरफ से खेलते हुए 2009 में। एरन फिंच ने हैदराबाद की तरफ से खेलते हुए मुंबई के खिलाफ हैदराबाद में बासठ गेंद में अड़सठ रन की पारी खेली थी। अब KL Rahul का इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर नाम है, जिन्होंने इकसठ गेंद में अड़सठ रन बनाए और चौथे नंबर पर गुजरात के के आर के बल्लेबाज बासठ गेंद में सत्तर रन बनाए थे। अब गुजरात से खेलते हैं शुभमन गिल। तो ये कुछ इस तरीके से पारी रही। KL Rahul ने बहुत निराश किया, क्योंकि जब आखिरी के ओवर तक आप बने हुए हो तो आपको जिता कर आना चाहिए था, ये आपकी जिम्मेदारी थी, लेकिन अपनी जिम्मेदारी को बखूबी नहीं निभा पाए लखनऊ सुपर जायंट्स के बल्लेबाज KL Rahul निराश किया। शुरुआत बहुत अच्छी हुई थी, क्योंकि पावर प्ले के अंदर पचास रन करीब आ गए थे, छः दशमलव तीन ओवर तक पचपन रन आ गए थे। Kyle Mayers जब आउट हुए तो उन्नीस गेंद में चौबीस रन, दो चौके एक छक्के की बदौलत मारा था। Krunal Pandya ने तेईस गेंद में तेईस रन, दो चौके एक छक्के की बदौलत से खेला था। साथ ही साथ बात करें आयुष बडोनी ने छह गेंद में आठ रन बनाया था। मार्कस स्टोइनिस पहली गेंद पर आउट हो गए। तो कुछ इस अंदाज में पारी चली। शुरुआत अच्छी थी, इतनी बुरी भी नहीं थी जितना एक टोटल था, उस लिहाज से शुरुआत बहुत शानदार थी, लेकिन निराश कर दिया यहाँ पर इन खिलाड़ियों ने। Krunal Pandya से उम्मीद थी पारी में बड़े छक्के लगाएंगे, लेकिन तेईस गेंद में सिर्फ तेईस ही रन बनाए। पहला विकेट पचपन रन पर आया, दूसरा विकेट एक सौ छह रन पर आया, फिर यहां से सारा गेम पलट गया। अब आप खुद देखिए कि करीब पंद्रहवें ओवर की तीसरी गेंद तक एक सौ छह रन बन चुके थे। यहां से सिर्फ तीस ही रन चाहिए थे जीत के लिए, वो भी कम से कम पांच ओवर में। तीस रन यानी रन बॉल मैच चाहिए था, लेकिन इसके बाद विकेट गिरता चला गया यहाँ पर अंतराल दर अंतराल। निकोलस पूरन जिन्होंने सात गेंद खेले सिर्फ एक रन बनाया, जो KL Rahul करीब अड़तीस चालीस गेंद में अपना पचास कंप्लीट कर चुके थे, वो इकसठ गेंद में अड़सठ रन बनाकर आए, आठ चौके की बदौलत छक्का एक भी नहीं मारा।
तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं गुजरात टाइटंस ने लास्ट में कितनी सदी हुई गेंदबाजी करी। फिर इसके बाद जब बारी आई आखिरी ओवर की, सारा रोमांच आकर वहीं रुकता है। मोहित शर्मा जिनको बेंच पर बैठा रखा था अभी तक गुजरात टाइटंस शुरुआत कुछ मैचों के लिए, यश दयाल जब पांच छक्के खाते नजर आए, फिर उसके बाद नजर आए मोहित शर्मा, आते ही मैन ऑफ द मैच बनते नजर आए। फिर उसके बाद आज भी जिस तरीके से गेंदबाजी करी, आखिरी ओवर में बारह रन चाहिए थे डिफेंड करने के लिए और डिफेंड कर दिया। तो इस, इस अंदाज में बल्लेबाजी यहाँ पर होती नजर आए। उससे पहले शमी का ओवर ही बहुत शानदार था। शमी ने भी उस ओवर में सिर्फ देखा जाए तो पांच ही रन दिए थे, जो कि बहुत अच्छी गेंदबाजी शमी की भी नपी तुली गेंदबाजी। लेकिन आखिरी ओवर में जिस तरीके से पहली गेंद पर दो रन आया, फिर विकेट आया, फिर विकेट आया, यानी कि पहली गेंद पर फिर यहाँ पर दो रन आया, फिर केएल राहुल ने छक्का मारने के चक्कर में विकेट कैच थमा दिया। फिर उसके बाद अगली गेंद पर मार्कस स्टोइनिस कैच आउट हुए, फिर उसकी अगली गेंद पर Deepak Hooda कैच आउट हुए। फिर उसके बाद हमने देखा किस तरीके से लगातार विकेट गिरती ही चली गई, ये रुका ही नहीं सिलसिला। तो ये लगातार विकेट जाने का सिलसिला था। आयुष बडोनी भी रन आउट हुए और वो भी पवेलियन गए। तो दो दो विकेट मोहित शर्मा और नूर अहमद ने चटकाई। नूर अहमद ने चार ओवर में अट्ठारह रन देकर दो विकेट चटकाई और एक विकेट चटकाई थी राशिद खान ने। तो इस अंदाज में गुजरात टाइटंस सिर्फ सात रन से मुकाबला जीत गई और बहुत ही बेहतरीन एक पारी रही, क्योंकि सिर्फ एक सौ छत्तीस रन डिफेंड कर लिया गुजरात ने, बहुत काबिल तारीफ वाली बात है। इसी के साथ पॉइंट्स टेबल में देखा जाए तो कोई बदलाव नहीं हुआ, क्योंकि छह में से चार जीत राजस्थान, चेन्नई और गुजरात की भी है। लखनऊ दूसरे नंबर पर अगर जीत जाती तो पहले पर आने के चांस होते, इनके दस पॉइंट हो जाते, लेकिन सात में से चार मैच जीते हैं, तीन हार चुके हैं अब। तो इस अंदाज में मुकाबला चला। ऑरेंज कैप की अगर बात करें तो ऑरेंज कैप की लिस्ट में फैफ डु प्लेसिस सबसे ऊपर नजर आ रहे हैं, लेकिन केएल राहुल कुछ अच्छी पारी खेलते नजर आए, जिसके दम पर केएल राहुल अब सात मैचों में दो सौ बासठ रन के साथ आ गए हैं चौथे नंबर पर। सैंतीस की एवरेज और एक सौ तेरह का स्ट्राइक रेट, सत्ताईस चौके, तीन छक्के और दो अर्धशतक इस सीजन केएल राहुल ने लगाए हैं। पर्पल कैप की अगर हम बात करें तो पर्पल कैप की लिस्ट में हमें शमी से उम्मीद थी कि शमी कुछ बड़ी विकेट चटकाते नजर आएंगे आज के मुकाबले में। शमी को विकेट नहीं मिली। राशिद खान छह मैच में बारह विकेट के साथ मोहम्मद सिराज के साथ पहले नंबर पर हैं, लेकिन वो उनके थोड़ा इकोनॉमिक्स रेट में थोड़ा अंतर है, इसी वजह से वो दूसरे नंबर पर हैं। शमी की बात करें तो शमी पांचवें नंबर पर हैं। गुजरात टाइटंस की खासियत ही यही है कि इनके तीन गेंदबाज टॉप फिफ्टीन में हैं, जिसमें अलजारी जोसेफ भी कहीं ना कहीं सात विकेट के साथ पंद्रहवें नंबर पर हैं। उम्मीद करते हैं जानकारी पसंद आई होगी। तो कुछ इंसान में मुकाबला। बहुत बहुत धन्यवाद।